Hello guys, तो कैसे हो आप लोग? I hope अच्छे होंगे। तो मेरा नाम है रोहित कुमार और आज हम B.sc 2nd year की बुक Real Analysis और इसका chapter number 1 Real Line interval and bounded set के एग्जांपल नंबर 11 को आज हम सोल्व करेंगे। ओके, तो जहाँ से मैंने अब स्टार्ट करना, अब रेगुलर वीडियो आती ही रहेगी। जो भी मेरे वाईफाई में एरर था वो ठीक हो चुका है, ठीक है। आज से आगे जितने भी क्वेश्चन होंगे, छोटे मोटे जितने भी क्वेश्चन है, मैं पूरे की पूरी वीडियो upload कर दिया करूँगा और B.sc final year की भी वीडियो आती ही रहेगी, ठीक है। आपने बस एक बार मुझे कंफर्म करवा देना है कि आपको B.sc final year में बुक कौन सी लगी हुई है, ठीक है। आपने मुझे कॉन्टेक्ट भेज देना है, या तो व्हाट्सएप सेंड कर देना है या तो आपने कमेंट बॉक्स में सेंड कर देना है, ठीक है। और B.sc 2nd year की बुक भी मुझे सेंड कर देनी है, एक तो Real Analysis और integral calculus, वो भी मुझे कंटेंट सेंड कर देना है आप लोगों ने। ओके, तो आज हम एग्जांपल नंबर 11 से स्टार्ट करते हैं। ओके, पहले इस एग्जांपल को स्टार्ट करने से पहले मैंने एक सेकंड channel स्टार्ट किया हुआ है, ठीक है। तो उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो जो भी मैथ्स का channel है जल्दी से जाओ उसको भी चेक करो। ओके, तो वो भी वास्तव में आपके काम आएगा ही आएगा जरूर, ठीक है। तो जल्दी से जाओ चेक करो। तो हम क्वेश्चन नंबर 11 से स्टार्टिंग करते हैं इसकी। ओके, और 12 भी क्वेश्चन करना है इसके बीच। अब देखो यह है क्वेश्चन नंबर 11। देखो सबसे पहले मांगा हो जी ग्रेटर देन, ग्रेटर देन और ग्रेटर देन, ठीक है, लेस देन ऐसे होता था, ठीक है। तो क्या करना है, सबसे पहले इसको लिख लो, if b greter than a और ग्रेटर देन 0, ठीक है, and c greter than 0, ऐसे लिख देना, पूरा का पूरा नीचे लिख दो, ठीक है। इसको a plus c divided by b plus c, ठीक है, ग्रेटर देन इक्वल टू किसको हो जाएगा ये ए बी। ओके, अब देखो ध्यान से आगे क्या करना है, आपने इधर लगा लेना है 0। सर जी 0 कहाँ से आ गया, ठीक है, ऐसे कैसे 0 लगा लिया आपने, ठीक है, हमें तो पता नहीं चला। अच्छा जी, अब देखो मान लो मैंने कोई इक्वेशन ले ली, x square two x equal to zero लगा लिया इधर, ठीक है, x square plus two x, इस जीरो को इधर लेके आऊँगा तो माइनस का नहीं हो जाएगा, ठीक है, हो जाएगा ना माइनस का, तो वही काम किया इधर मैंने माइनस का कर लिया। अच्छा अब देखो ये स्प्लिट कर देना, ये वाला इसकी जगह पे, ये वाला इसकी जगह पे, ठीक है। तो आपने वीडियो को फुल वॉच करना है अगर, तभी समझ आएगा आपको। ओके, तो b प्लस सी ये माइनस इधर आ जाएगा और a अपॉन बी तो ये इधर कर जाएगा स्प्लिट। ओके, अब क्या करना, क्रॉस मल्टीप्लाई कर देना, ठीक है। तो जल्दी से क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, a प्लस सी, ओके, तो इसको भी कर दो, क्या आ जाएगा हमारा ए बी प्लस सी, ठीक है। तो नीचे देखो क्या है, बी और बी प्लस सी, ठीक है। आज ना ये पेन ब्लैक है तो कुछ फीलिंग नहीं आ रही लिखने की। ओके, तो ये आ गया ग्रेटर देन 0। आगे देखो इसको अंदर मल्टीप्लाई कर दो, ये बन गया बी ए, ये बन गया बी सी और ये बन गया ए बी और ये बन गया ए सी, ठीक है, डिवाइडेड बाय क्या बन गया, इसको नीचे वाले को ऐसे रहने दो, ओके ग्रेटर देन ज़ीरो, ठीक है। जो कटता है वो काट दो, इससे ये कट गया, बी सी बी सी हमारे पास, सॉरी बी सी और ए सी बच गया, B C minus A C divided by B और बी प्लस सी, ठीक है, ग्रेटर देन ज़ीरो। यहाँ से क्या कॉमन है, सी कॉमन है, सी कॉमन ले लो, तो B minus A upon B और B plus C greater than zero, ठीक है। आपने इतना ही काम करना था इस क्वेश्चन में, बट आगे भी कर देते हैं जैसे बुक में किया हुआ है। बुक में क्या किया हुआ है, इस सी को अलग लिखा हुआ है, ठीक है, ऐसे कर लेते हैं इक्वल टू करके सी को अलग किया हुआ है और ये नीचे वाला है ना इस पोर्शन को भी अलग लिखा हुआ है, ठीक है, और ये ब्रैकेट बंद और ये वाला ब्रैकेट के बाहर लिखा हुआ B minus A greater than zero, ऐसे करके लिखा हुआ है, ठीक है। तो आपका आंसर यहीं तक है, ठीक है। अब आगे आपने कैसे लिखना है, ये पूरा पार्ट कहाँ से निकल के आया, यहाँ से निकल के आया ना, तो उसको नीचे लिख दो, फिर ये पूरा का पूरा लिख दो, ये वाला A plus C upon B plus C, ठीक है, जहाँ से लिखते हैं, ठीक है, जहाँ से निकल के आया ना minus A upon B greater than zero, तो ये आंसर निकल के आया, हमने लिख देना है पूरा का पूरा, ठीक है। आगे देखो ये कैसे मिला था हमें, ऐसे मिला था ना, इसको ऐसे स्प्लिट कर दो फिर ए प्लस सी और बी प्लस सी, ठीक है, तो इधर क्या आ जाएगा, greater than A upon B आ जाएगा, ठीक है। फिर से इसको ऐसे ही लिख देना है आप लोगों ने, तो आपका फाइनल आंसर यही है, ठीक है। अब हम करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व को, ओके। तो ये रहा हमारे पास ट्वेल्व क्वेश्चन, ठीक है। इसको देखो कैसे करना है, ये पूरी टर्म आपने लिख देनी है, ए ग्रेटर देन बी और ग्रेटर देन ज़ीरो, ठीक है। अब देखो जी जीरो वाला तो नहीं उठाना, हमने ये ही उठाना है पहला, ठीक है। तो ए ग्रेटर देन बी, देखो इसमें क्या करना है, सबसे पहले ए मल्टीप्लाई करना है, ठीक है, बोथ साइड, ठीक है। तो आपने क्या करना है, ए मल्टीप्लाई कर दो, तो दोनों साथ करना है, तो ये आपका क्या निकल के आ जाएगा, ए का square greater than B A लिख लो या ए बी लिख लो, ठीक है। ये उड़ के कहाँ चला जाएगा, स्क्वायर रूट इसके ऊपर चला जाएगा, इधर लिखता हूँ, ठीक है। तो ये क्या बन जाएगा आपके पास, ए बी बन जाएगा, ठीक है, लिख सकते हैं ना हम ए बी, सॉरी बट जब स्क्वायर नहीं आएगा आपका, क्योंकि स्क्वायर रूट उड़ के इस पे लग गया, इसको दे दो क्वेश्चन नंबर वन, ठीक है। अब देखो अगेन करना है, इसको मैं फिर से लिख लेता हूँ ए ग्रेटर देन बी। अब क्या करना है, बी मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। तो ए डॉट बी ऐसे और बी का स्क्वायर, ठीक है। तो इसको कैसे लिख सकते हैं, अब हम थोड़ा सा माइंड लगाओ, इसका स्क्वायर कहाँ पे उड़ उड़ के आ जाएगा, इसके ऊपर आ जाएगा, तो इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं ना, A B under root greater than B, ये आ गई आपकी बी की वैल्यू, ठीक है। अब देखो जी जितना भी काम हो रहा है किसमें हो रहा है, ग्रेटर देन में हो रहा है ना, तो हम कैसे लिखते थे, एक लेस देन में ऐसे लिखते थे ना, ठीक है। अब ग्रेटर देन में कैसे लिखेंगे, ऐसे लिखेंगे कुछ, ये ग्रेटर देन करके, ठीक है। अब देखो इसमें कॉमन क्या है, ए बी है ना, ये अंडर रूट ए बी है, ए बी है, तो ये एक्स की जगह पे आ जाएगा, ठीक है। किसकी जगह पे आ जाएगा, एक्स की जगह पे आ जाएगा। तो ये एक्स, पहले मैं फार्मूला ही लिख देता हूँ, ठीक है, पूरा का पूरा। तो आपने इधर आना है ये बी और इधर आना है ए, ठीक है। अब एक्स की वैल्यू कितनी है, ये है ना पूरा का पूरा लाइज कर रहा है, तो ठीक है ए की जगह पे ए और एक्स की जगह पे क्या आ जाएगा अंडर ए बी और लेस देन बी, ठीक है। तो आपने ये क्वेश्चन ऐसे ही करना है, ठीक है। तो आगे लिख देना है under A B lies between A and B, ठीक है। तो ये आपका आंसर था इस क्वेश्चन का, ठीक है। तो ऐसे ही हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care.